सबसे पहले बात देश में जारी राजनीतिक घमासान की मोधी कैबिनेट का विस्तार कब होने जा रहा है? किसको इनाम मिलेगा? कैबिनेट विस्तार में जेडियू का पेच क्या है? चिराग ने किस आधार पर की मोधी कैबिनेट में मंत्री पत की दावेदारी? कैबिनेट विस्तार से पहले किनकिन राज्यों को मिले नए गवर्नर और सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद कैप्टर ने क्या कहा? सियासी विसाथ से जुड़े इन सभी खबरों को आईए देखते हैं टॉप नाइन चुनावी चक्रवियू में मोदी कैबिनेट का विस्तार कल शाम 6 बजे होगा इसमें करीब 25 नए चेहरों को जगा मिलने के उमीद है जोतिरादित्य सिंध्या, सरवनंत सोनुवाल और नरायन डाने जैसे कद्दावर नेताओं के मोदी मंत्री मंडल में शामिल होने के कयास लगाए जा रहे हैं कई मंत्रियों के छुट्टी भी हो सकती है मोदी कैबिनेट के विस्तार में जेडियों को भी जगा मिलनी तै है लेकिन कितने मंत्री होंगे इसको लेकर अभी क्लियरिटी नहीं है सूत्रों के मुताबिक बीजेपी नेतुरित्व ने जेडियों को दो सीटों का उफर दिया है मगर वो तीन सीट चाहती है इसके लाबा पशुपती पारस को भी सीट दिलाना चाहती है कहा कि पशुपती पारस को लजेपी के कोटे के नाम पर मंत्री नहीं बनाये जाना चाहिए अगर पार्टी के कोटे से किसी को मंत्री बनना है तो उसका एक मात्र सांसद चिराग यानि मैं खुद हूँ बीजेपी का वरिश नेता और केंद्रिय मंत्री थावर्चन गहलोद को करनाटक का राजेपाल बनाया गया है नई जिम्मेदारी मिलने के बाद टीवी नाइन भारत वर्ष्ट से खास बात चीत में थावर्चन ने कहा है कि वे कल मंत्री पद और राजे सबा की सदस्यता से स्तीफा देंगे केंद्र में कैबिनेट विस्तार से पहले आज राश्टोपती रामनात कोविन ने आठ राज्यपालो की इन्युक्ति की है इसमें से चार का ट्रांसवर किया गया है जबकि चार नए गवर्णर बनाये गये हैं ठावर्चन गहलोद के अलावा तीन नय गवर्नर मंगु भाई पटेल, राजेंद्र विश्वनात आर लेकर और हरी बाबु कंभम पती है प्रियंका गांधी यूपी में कॉंग्रेस में जान फूकने में जुटी हैं जहांसी और गाजेबाद में चल रहे पार्टी के प्रशिक चंशिवर को वीडियो कॉंफरेंसिंग के सरीए संबोधित करते हुए प्रियंका ने कहा कि टिकेट बटवारे में कारकरताओ से राई ली जाएगी दिली में सोनिया से मुलाकात के बाद कैप्टन अमरिंद सिंग ने कहा कि पंजाब कॉंग्रेस में कोई कला नहीं कैप्टन ने कुछ दिर पहले ही दस जन पत पहुँचकर पार्टी अध्याक सोनिया गांधी से मुलाकात की उन्होंने सिद्धू के मुद्दे पर कुछ भी बोलने से इंकार कर दिया हमने की गल्ती फिर एक बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा मास्क दो गजदूरी करें अपनी सुरक्षा पुद्ध कोरोना टीका हम सब को लगाना है मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना